हेलो मित्रों, मैं उस channel ka host और आपका दोस्त Sumit Nagarkoti, और आज मैं आपको एक बहुत ही खौफनाक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। तो इस कहानी का नाम है एक अनजान मुसाफिर। दीप्ति एक बहुत ही खुश मिजाज लड़की थी और वह एमएनसी में जॉब किया करती थी। उसके माँ पापा उसकी सक्सेस पे फूले नहीं समाते थे। उनकी लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही थी। एक दिन दीप्ति का ट्रांसफ़र Mumbai में हो गया और साथ ही प्रमोशन भी। उसने यह बात अपने माँ पापा से शेयर की तो उसकी माँ पापा को बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई। अगले दिन दीप्ति Mumbai के लिए रवाना हो गई। उसने फ़्लाइट से जाने के बजाय train से जाना सही समझा और फ़र्स्ट एसी की टिकट लेकर train में बैठ गई और वह train की खिड़की के बाहर खूबसूरत नज़ारा देखने लगी और कब उसकी आँख लग गई पता ही नहीं चला। लगभग रात के दस बजे उसकी आँख खुली और उसने फटाफट मुंह धोकर घर से लाया हुआ खाना खाया और टाइम पास करने के लिए फ़ोन में इंस्टाग्राम रील्स देखने लगी। हालांकि रात के साढ़े ग्यारह हो चुके थे और उसे नींद नहीं आ रही थी। वह लेट गई और सोने की कोशिश करने लगी। तभी train एक स्टेशन पर रुकी। दीप्ति ने देखा कि वह स्टेशन एकदम सुनसान है। उसे यह समझ में नहीं आया कि train खाली स्टेशन पर रुकी क्यों है। तभी पता नहीं दीप्ति के मन में क्या आया और वह वहाँ स्टेशन पर उतरकर घूमने लगी। अचानक उसे थोड़ी दूर पर एक औरत बेंच पर बैठी हुई दिखी। दीप्ति ने बिना कुछ सोचे समझे उस औरत की तरफ बढ़ना शुरू किया। वह उसके पास पहुंची और बोली, Hi, my name is Deepti and yours? और उस औरत ने रिप्लाई दिया कि मैं रागनी हूँ और यही पास के गांव में रहती हूँ। तब दीप्ति ने हैरान होते हुए पूछा, इतनी रात को तुम अकेली स्टेशन पर बैठी हो, वैसे तुम्हारी train कब है? दीप्ति की इस बात का उत्तर रागनी ने नहीं दिया। तो दीप्ति ने कहा, ओके रागनी, अब मैं चलती हूँ। Nice to meet you and see you soon. यह कहकर दीप्ति अपने कोच में वापस आकर बैठ गई। तभी एक आदमी दीप्ति के पास आया और उसने पूछा कि मैम, आप इस स्टेशन पर उतरे तो नहीं थे ना? दीप्ति ने उस आदमी से हैरान होते हुए पूछा, ऐसा क्यों पूछ रहे हो, क्या बात है? तो उस आदमी ने बताया कि यह स्टेशन हॉन्टेड है, यहाँ एक लड़की की आत्मा घूमती है और जो उसको देख लेता है तो उसकी मौत निश्चित हो जाती है।
दीप्ति ने उस आदमी को डांटते हुए कहा, यह फालतू बातें अपने पास ही रखो और हाँ अब से मेरे सामने अपना मुँह खोलना भी मत। गेट आउट फ्रॉम हियर. वह आदमी चुपचाप उदास मन से दूसरी बोगी में चला गया। दीप्ति ने बाहर की ओर देखा तो वह लड़की अब वहाँ नहीं थी। दीप्ति को लगा कि शायद वह train में चढ़ गई होगी। यह सब सोचते हुए उसे अपनी सीट पर कब नींद आ गई पता ही नहीं चला। उसकी आंख सुबह आठ बजे के लगभग खुली और उसने फ़ोन में लोकेशन चेक किया तो अभी Mumbai सेंट्रल आने में लगभग दस घंटे बाकी थे। तभी वह फ्रेश होने वॉशरूम में चले गई और जब वह वापस आई तो अपनी सीट के बगल में उसी रात वाली लड़की रागनी को बैठा पाया। तो उसे देखकर दीप्ति चौंक गई और उसने रागनी से पूछा कि तुम यहाँ train में कब चढ़ी और मेरी सीट पर क्या बात है? रागनी ने कहा, रिलैक्स दीप्ति, बस तुमसे मिलने का मन हुआ, इसीलिए चली आई। मैं भी इसी train में दूसरी बोगी में बैठी हूँ। दीप्ति ने कहा, ओह ग्रेट यार, मैं भी तुझे मिस कर रही थी, और बता कहाँ जा रही है? तो रागनी ने कहा, Mumbai सेंट्रल। दीप्ति ने आश्चर्य से कहा, क्या बात है यार, मैं भी वहीं जा रही हूँ। अच्छा तूने ब्रेकफास्ट किया? रागनी ने कहा, हाँ हो गया। तभी दीप्ति की नज़र अचानक उसके पैरों पर गई और वह यह देखते ही बुरी तरह चौंक गई। रागनी के पैर उल्टे थे। दीप्ति को यह समझते देर नहीं लगी कि यह कोई चुड़ैल है। तभी दीप्ति ने डरते हुए रागनी को देखा तो उसके मुंह पर एक भयानक मुस्कुराहट थी। उसने कहा, मेरी भी लाइफ सेम तुम्हारी तरह थी, लेकिन इस जालिम दुनिया की वजह से मेरी जान चली गई, इसीलिए मुझे इस दुनिया के लोगों से नफरत हो गई है। वैसे रात को उस आदमी ने तुमसे सच ही कहा था कि जो मुझे देख लेता है उसकी मौत निश्चित हो जाती है, क्योंकि मैं उसे ले जाती हूँ अपनी दुनिया में। यह कहकर वह बहुत भयानक तरीके से हंसने लगी। उसका डरावना चेहरा देखते ही दीप्ति बेहोश हो गई और नीचे गिर पड़ी। तभी वह आदमी कुछ देर के बाद वहां आया और उसने रागनी से कहा, क्या यार, तूने सच में डरा दिया क्या? रागनी ने कहा, यार मुझे पता नहीं था कि हमारा प्रैंक बेचारी दीप्ति भी इतना भारी पड़ जाएगा।
उन दोनों ने दीप्ति को पानी छिड़क कर उठाया, लेकिन दीप्ति होश में रहते हुए भी ठीक नहीं थी। वह इस घटिया प्रैंक की वजह से अपना मानसिक संतुलन खो चुकी थी और पागलों की तरह व्यवहार कर रही थी। रागनी और उसका दोस्त दोनों अपने इस किए पर बहुत शर्मिंदा थे। उन्होंने दीप्ति के फ़ोन से उसके माँ पापा को फ़ोन किया और बताया कि दीप्ति अपना मानसिक संतुलन खो चुकी है, आप जल्दी Mumbai आ जाओ। यह सुनते ही उसके माँ पापा बुरी तरह घबरा गए और तुरंत फ्लाइट से Mumbai पहुँचे। रागनी ने उनके माँ पापा को मेंटल हॉस्पिटल में बुलाया। वहाँ दीप्ति एडमिट थी। उसके माँ पापा दीप्ति को इस हालत में देखकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगे और रागनी से पूछा, यह सब कैसे हुआ और यह तुम्हें कहाँ मिली? तो रागनी ने अपनी गलती छुपाते हुए कहा कि मैं भी उसे train में यात्रा कर रही थी। दीप्ति वॉशरूम गई थी तो वो जैसे ही वॉशरूम से वापस आई, उसका पाँव फिसल गया और वह गिर गई और उसका सर लोहे से जोर से टकरा गया था, जिसके कारण वह अपना मानसिक संतुलन खो चुकी है। तभी डॉक्टर ने रागनी के पास आकर कहा, I am sorry रागनी, हम दीप्ति को बचा नहीं पाए। Deepti is no more due to cardiac arrest. यह सुनते ही रागनी को बहुत सदमा लगा कि उसकी डरावनी प्रैंक की वजह से हंसती खेलती फैमिली बर्बाद हो गई थी। उसके माँ पापा अपनी बेटी के लिए रो रहे थे, जो अब इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी थी। रागनी के मन में इसका गिल्ट हमेशा रहने लगा। वह धीरे धीरे डिप्रेशन में चली गई और कुछ समय बाद उसकी भी वैसे ही मौत हो गई जैसे कि दीप्ति की हुई थी। एक माँ बाप की हाय लग गई और इसी बुरे काम का नतीजा था कि रागनी का भी वही हाल हुआ। तो मित्रों, यह स्टोरी रियल लाइफ में भी हो सकती है किसी के भी साथ। वैसे दोस्तों, ये स्टोरी तो मैंने लिखी है, पसंद आए तो बताना कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताना। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल पे हॉरर प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें। Thank you very much दोस्तों।